Suryakant Tripathi Nirala ji की कहानी सुनाने जा रही हूँ। शीर्षक है, राजा साहब को ठेंगा दिखाया। लोग कहते हैं, ऐसा लिखा जाए कि एक मतलब हो, उसी वक्त समझ में आ जाए, अनपढ़ लोग भी समझें। बात बहुत सीधी है। मुझे एक उदाहरण याद आया, लिखता हूँ। यह लिखा हुआ है, उद्धृत नहीं, देखा हुआ है। तब तक आप लोग ठेंगा दिखाने का मुहावरा याद रखें। बंगाल और उड़ीसा को जोड़ने वाली एक नहर है, रूपनारायण से कटकर कटक तक निकाली गई है। यह केवल आबपाशी के लिए नहीं, इससे व्यवसाय भी होता है। बड़ी बड़ी नावें चलती हैं। इसके किनारे पद्मदल राजधानी है। राजा साहब के छोटे छोटे स्टीमर, बोट, लॉन्च, बजरे, किश्ती, डोंगी आदि राजधानी के पास चौड़ी की हुई नहर के एक तरफ बंधी रहती है। जेठ का महीना, सूरज डूब रहे हैं। जोरों से बहती हुई मलय वायु में षोडशी का स्पर्श मिलता है। यह अकेली दक्षिणी हवा बंगाल की आधी कविता है। प्रसाद शिखरों से सुनहली किरणें लिपटी हैं। उन्हीं के प्रेम की सांस जैसे दक्षिणी हवा में बह रही है। बड़े बड़े तालाबों में श्वेत और रक्त कमल खुले हुए अनुभव जैसे लौट रहे हैं। स्वच्छ, कीमती, चौड़ी किनारी वाली बारीक ठोस बुनी बंगला ढंग से कोचीदार शांतिपुरी धोती, रेशमी शर्ट और सुनहरे स्लीपर पहने, चश्मा लगाए राजा साहब नाव की सैर के लिए चले। रास्ते में तीन ड्योढ़ियाँ पड़ती हैं। हौदा कसे हाथियों के निकलते आंधी और ऊंची। रास्ते के दोनों तरफ बड़े बड़े तालाब, साफ सुथरे धूप जमाए पार्क, दोनों बगल बटम पाम की कतारें। दूर के देशी बगीचों से बेला, जूही और कमलों की खुशबू आती हुई। पहली ड्योढ़ी में बैठे हुए राजा साहब के मुसाहब उनके आने पर कतार बांधकर भक्तिपूर्वक प्रणाम करके उदंड प्रसन्नता के साथ हो गए। अर्दली सिपाही खानसामे प्रसाद के साथ आए थे। पहली, दूसरी और तीसरी ड्योढ़ी के सिपाही क्रमशः किर्च निकाल निकाल कर राजा साहब को बाएं रखकर दाहिने हाथ से सलामी देते गए। तीसरी ड्योढ़ी प्रासाद के अहाते को घेरने वाली जलाशया चौड़ी खाई के किनारे है। खाई के ऊपर से पुल है।
राजा साहब बाहर निकलकर नहर घाट की तरफ़ चले। स्टीमर, लॉन्च, मोटर बोट और देशी किश्ती वाले मुसलमान, नौकर कप्तान और मांझियों ने भी उसी प्रकार कतार बांधकर सलाम किया। राजा साहब खुली छत वाली एक अंग्रेज़ी कट की देशी किश्ती पर पतवार पकड़कर बैठ गए। पीछे पीछे मनोरंजन के लिए पले पहलवान जैसे मुसाहब आकर एक एक तख्ते पर डांड संभाल कर बैठे। मांझी खड़े रहे। सिपाही और अर्दली नहर के किनारे किनारे बोट के साथ दौड़ लगाकर रहने के लिए लौंग समेटने लगे। किश्ती चली, किनारे किनारे सिपाही दौड़े। डेढ़ मील के फासले पर शक्तिपुर नाम का एक बागी गाँव है। वहाँ विश्वम्भर भट्टाचार्य नाम का एक ब्राह्मण रहता है। राजा साहब कई रोज से किश्ती पर हवाखोरी करते हैं। देखकर, सोच विचार कर, लौंग चढ़ाकर अपने गाँव के पास नहर के बाँध पर खड़ा विश्वम्भर राजा साहब की प्रतीक्षा कर रहा है। सिपाही लोग दौड़कर कुछ ही दूर तक साथ रहते हैं। आठ दस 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 पट्टों की डांडमारी किश्ती तीर सी चलती है। तीन चार फरलांग के बाद सिपाहियों का दम खुल जाता है, किश्ती आगे निकल जाती। वे पीछे पीछे लठ लिए दुलकी दौड़ते आते हैं। जब शक्तिपुर के पास किश्ती पहुँची, तब सिपाही तीन चार फरलांग पीछे थे। विश्वम्भर राजा साहब की ताक में खड़ा हो था। जब किश्ती आती हुई सौ गज के फासले पर रह गई, तब उसने एक अद्भुत प्रकार की ध्वनि की, जिससे राजा साहब का ध्यान आकर्षित हो। राजा साहब को अपनी तरफ़ आते हुए देखकर उसने हवा में उंगली से लिखकर राजा साहब की ओर कोचा, फिर पेट खलाकर दोनों हाथों मरोड़ा, फिर दाहिने हाथ से मुँह थपथपाया, फिर दोनों हाथों के ठेंगे हिलाकर राजा साहब को दिखाया। राजा साहब देख रहे थे। डांड धीमे कर देने को कहा। फिर कर देखा सिपाही दूर थे। किश्ती धीरे धीरे चलती गई। विश्वम्भर पीछे पीछे दोनों हाथों पेट दिखाता, ठेंगे हिलाता दौड़ा। राजा साहब जब सिपाहियों को फिर कर देखते थे, तब पहले विश्वम्भर ठेंगे हिलाता हुआ देख पड़ता था। बाँध पर और लोग भी आ जा रहे थे। कुछ भले आदमी हवाखोरी को निकले हुए मुस्कुरा रहे थे। किश्ती की चाल धीमी देखकर सिपाहियों ने जल्दी की। नज़दीक आ एक अजाने को बेअदबी करते देखकर राजा साहब की तरफ़ देखा। राजा साहब ने इशारे से सिर हिलाया। सिपाही विश्वम्भर को पकड़कर प्रहार करने लगा। किश्ती लौट चली।
सिपाहियों ने आते हुए विश्वंभर की मुद्राएँ देखी थीं, जिनका अर्थ समझने में उन्हें देर नहीं हुई। उसे मारते हुए कहने लगे, क्यों रे, हमारे महाराज रियाया की जबान बंद करते हैं, पेट से मारते हैं? ठेंगा दिखाया है हमारे महाराज को कि कोई इतना भी नहीं समझता। विश्वंभर को पीट कर दोनों गदोरी और उंगलियाँ कुचलकर सिपाही चले गए। खबर विश्वंभर के घर पहुँची। उसकी पत्नी सत्रह साल की विधवा बेटी और दो, नौ और पाँच साल के एक लड़के फटे कपड़े पहने रोते हुए बाँध पर पहुँचे। गाँव के और भी लोग गए। विश्वंभर को संभाल कर उठा लाए। खाट पर लिटा दिया। गर्म हल्दी चूना लगाने लगे। राजा साहब के जासूस छद्म वेश से पता लगाते रहे। गाँव के कुछ भले मानस गर्म पड़े, पर कुछ न कर सके। राजा साहब का प्रताप बड़ा प्रबल है। उनके विरोध में कुछ करने की अपेक्षा विश्वंभर के समर्थन में कुछ करना अच्छा है, यह सोचकर उसी की सेवा करने लगे। विश्वंभर बड़ा सीधा, सच्चा ब्राह्मण है। विशेष पढ़ा लिखा नहीं, किसी तरह पूजा कर लेता है। शक्तिपुर से तीन कोस दूर रंगनगर में राज्य की विशालाक्षी देवी हैं। विश्वंभर इनका पूजक है। तीन रुपया महीना और रोज पूजा के लिए तीन पाव चावल और चार केले पाता है। घर में पाँच आदमी खाने वाले हैं। बड़े दुख के दिन होते हैं। इधर बीस महीने से उसे वेतन नहीं मिला, केवल तीन पाव चावल का सहारा रहा। कुछ और काम वह, उसकी पत्नी और बेटी तीनों अलग अलग कर लेते थे। फिर भी पेट भर को न होता था। विश्वंभर ने तनख्वाह के लिए इधर साल भर में दो दर्जन से ज़्यादा दरख्वास्तें दी थीं, पर सुनवाई नहीं हुई। इस बार प्राणों की भाषा में उसने अपने भाव प्रकट किए थे। हवा में लिखकर कोच कर बताया था, तुम्हें लिख चुका हूँ। पेट मल कर कहा था, भूखों मर रहा हूँ। मुख थपथपा कर और ठेंगे हिलाकर बतलाया था, खाने को कुछ नहीं है। उतने प्रकाश में इतनी स्पष्ट भाषा से समझाया था, पर राजा साहब ने अपमान समझा। सिपाहियों ने दूसरे अर्थ लगाए। जासूसों ने राजा साहब को समझाया कि शक्तिपुर के बागी विश्वंभर से मिले हैं। उन्होंने उसे बेवकूफ़ जानकर महाराज का उससे अपमान कराया। विश्वंभर सरकार की नौकरी का ख्याल छोड़कर बागियों से मिला है। जासूसों ने इस प्रकार अपनी रोटियों का प्रबंध किया। कुछ दिनों बाद घाव पुराने पर स्टेट की तरफ़ से विश्वंभर को आज्ञा पत्र मिला। अब तुम्हारी नौकरी की सरकार को आवश्यकता नहीं रही। कहानी समाप्त। पसंद आए तो इसे Like, सब्सक्राइब और Share ज़रूर करें।